Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कुर्ती का बहुत ही ब्यूटीफुल सा Neck design शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो यहाँ पर कुर्ती की कटिंग मैंने करके रखी हुई है। तो यहाँ पर मैं आपको कुर्ती को ओपन करके दिखा रही हूँ। थर्टी सिक्स साइज़ में हमने इस कुर्ती को कट करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर हम नेक पैटर्न की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने बुकरम ले ली है। यहाँ पर हम नेक की विड्थ रख रहे हैं four point five inch. Boat neck ये हमारा बनने वाला है। और यहाँ से नेक की लेंथ मैं सिक्स पॉइंट फाइव इंच पर ले रही हूँ। तो हम सबसे पहले इसका एक स्क्वायर पार्ट तैयार करेंगे। नीचे की तरफ से भी हम इसे फोर पॉइंट फाइव पर ही रख रहे हैं नेक की विड्थ को। और यहाँ पर ही हमारा स्क्वायर पार्ट बनकर तैयार हो गया है। यहाँ से हम इस तरीके से इसमें राउंड शेप देंगे और बाहर की तरफ से हम पूरे में एक एक इंच का निशान की मार्किंग करेंगे, जो हमारा नेक का मेन पार्ट रहेगा। यहाँ से मैं इसके चारों तरफ से इसे एक्स्ट्रा बुकरम को कट करके अलग कर दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसमें से एक्स्ट्रा बुकरम को कट कर दिया है। और यहाँ से हम छोटा सा एक पैटर्न और कट करेंगे बुकरम में, जो हमारा आगे के पैटर्न को बनाने में हेल्प करेगा। तो यहाँ पर मैंने इसकी कटिंग कर ली है। इसकी लंबाई मैंने वन पॉइंट वन इंच पर इधर ली है और यहाँ से विड्थ मैंने इसकी वन पॉइंट से वन पॉइंट थोड़ा कम ली है। तो यहाँ पर हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर बीच सेंटर से हम इसकी मार्किंग करेंगे। तो हमने इसको फोल्ड कर लिया है और ऑन फोल्ड पार्ट में ही हमने इसको इधर रखा है। तो यहाँ पर हम पेंसिल की हेल्प से इधर मार्किंग कर रहे हैं। अब हम इस पैटर्न को ओपन कर लेंगे इस तरीके से और यहाँ से बीच में से हम इसका वन हाफ इंच इधर गैप छोड़ते हुए इधर मार्किंग करेंगे इस तरीके से। तो ये हमें बिल्कुल ध्यान से देखना है कि किस तरीके से हम मार्किंग कर रहे हैं नेक के लिए। तो इस तरीके से हम पैटर्न को रखते जाएंगे और मार्किंग हम करेंगे। इधर एक इक्वल हमारी ये मार्किंग कंप्लीट हो उसके लिए ही हमने इस पैटर्न को कट करके लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस तरीके से मैं इसके स्क्वायर पार्ट इधर बना रही हूँ। तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये नेक हमारा बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से मार्किंग कर रही हूँ। थोड़ा डार्क हम इसको कर देंगे। ये पैटर्न को हमने डार्क कर दिया है। फ्रेंड्स, अगर आपका कोई क्वेश्चन रहे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो के बारे में समय पर नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ पर मैंने नेक की मार्किंग इधर कंप्लीट कर ली है। हम इन पैटर्न को थोड़ा डार्क कर रहे हैं। तो ये हमारी लगभग पैटर्न की सारी ही मार्किंग कंप्लीट हो गई है। यहाँ से हम बुकरम को बीच से इस तरीके से गोलाई से कट करके अलग कर देंगे ताकि यह पैटर्न कटने में हमारा थोड़ा इजी हो जाए। तो यहाँ से हम इसकी कटिंग कर रहे हैं इस तरीके से। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम कट कर देंगे और जो हमने मार्किंग की हुई है उसी के ऊपर से हम डायरेक्ट इसको बुकरम को कट करेंगे। तो आपको देखने से अच्छे से समझ आ रहा होगा कि किस तरीके से मैं कर रही हूँ। बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी ये हमारा नेक बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं किनारे पे से इस पैटर्न को कट करते हुए जा रही हूँ। पैटर्न हमारा बहुत ही फिनिशिंग के साथ कट हो, उसके लिए हमें बिल्कुल बारीकी से कैंची की से हमें बिल्कुल किनारे से हम इसको कट करते हुए जाएंगे। एक इक्वल ही हमारा यह पूरा पैटर्न कट होना चाहिए, तो हमारा नेक भी बहुत सुंदर बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने नेक की कटिंग को कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारा नेक कट कर तैयार हो गया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक पर मैं इसे कट करके सिलाई कर दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक पर इसे स्टिच करके तैयार कर लिया है। इस तरीके से हमने इसको फोल्ड करते हुए बीच सेंटर की मार्किंग करनी है। तो यहाँ पर मैं बीच सेंटर की इधर मार्किंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे कुर्ती पर अटैच करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कुर्ती का फ्रंट वाला पार्ट इधर लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इन दोनों को सीधे से सीधा मिलाते हुए पैटर्न को हम इस तरीके से रखेंगे और ऊपर की तरफ ये हमारा बिल्कुल मिला हुआ होना चाहिए पैटर्न। और यहाँ पर हम इसमें ऑल पिन लगाकर भी इसे सेट कर देंगे ताकि ये पैटर्न हमारा हिले ना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसमें इसको अटैच कर दिया है। अब हम इसमें कॉर्नर से हम इसकी सिलाई लगानी शुरू करेंगे। तो यहाँ से हम इसकी सीधी स्ट्रेट सिलाई लगाना शुरू करेंगे। बुकरम के हमें बिल्कुल पास पास सिलाई लगाते हुए जाना है। आप चाहें तो इधर पेपर पेस्टिंग का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने इधर बुकरम का यूज़ किया है। बिल्कुल इस तरीके से हम कॉर्नर में इसको सुई को कपड़े के अंदर रखेंगे इस तरीके से और घुमाते हुए हम इस पैटर्न को तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारा नेक बनकर तैयार हो जाएगा। किनारे पर हम ये पूरे में ही सिलाई लगाकर इसे तैयार करेंगे। बिल्कुल बुकरम के हमें पास पास सिलाई लगाते हुए हमने इस पैटर्न को कंप्लीट कर दिया है। ऑल पिन हटाकर मैं इसमें से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इस अंदर की तरफ से जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है।
अब जो हमारे कटआउट्स बनकर तैयार हुए हैं, इसके अंदर से भी हम इसमें कट लगाएंगे। हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमने सिलाई लगाई हुई है उस वो हमारी कट ना हो जाए, उसका हमें ध्यान रखते हुए इधर हम कटआउट में से कट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसकी cutting को कंप्लीट कर दिया है। अब हम इसके कॉर्नर को भी इस तरीके से कट करेंगे। बिल्कुल ध्यान से हमें इन कॉर्नर को कट करना है ताकि हमारी सिलाई कट ना हो, उसका भी हमें ध्यान रखना है। अगर आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक दिखाई दे तो उसे भी हम कट कर देंगे, क्योंकि अंदर की तरफ भी ज़्यादा हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा तो वो हमारा ये पैटर्न को पलटने में आसानी नहीं रहेगी। तो इस तरीके से हम इसको सीधा करेंगे। धीरे धीरे ही हम इसको किसी नुकीली चीज़ की हेल्प से या कैंची की या पेचकस की हेल्प से आप इनको सीधा कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर एक पैटर्न आपको सीधा करके दिखा रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कैंची की हेल्प से ही इसे सीधा कर लिया है। पूरे ही नेक को मैं इस तरीके से फिनिशिंग के साथ इसे सीधा करके प्रेस करके आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको पूरे ही नेक को पलट कर तैयार कर लिया है। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारा पलट गया है। थोड़ा पेशेंस के साथ हमें इसको करना है। तो यहाँ पर सुई में मैंने चार धागे इधर ले लिया है और यहाँ पर हम अब इसमें पर्ल को अटैच करेंगे, मोती अटैच करेंगे। अगर आपके पास मोटे साइज़ के मोती हैं तो आप यहाँ पर एक सिंगल मोती भी अटैच कर सकते हो। यहाँ पर मेरे पास छोटे साइज़ के मोती हैं तो मैं यहाँ पर डबल इसको अटैच कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमें इसमें कॉर्नर में से ही धागे को निकालते हुए जाना है। बाहर की तरफ ये हमारा धागा दिखाई ना दे, उसके लिए हमें इसके नेक्स्ट पैटर्न में से अंदर से ही धागे को निकालते हुए जाना है और यहाँ पर हम इसमें गांठ लगा देंगे इस तरीके से, ताकि ये हमारा पक्का हो जाए और ये हमारा धागा ना टूटे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरे में ही मैं नेक में इस तरीके से डबल मोती इधर अटैच करेंगे। कॉर्नर पर हम इसमें गांठ लगाते हुए जाएंगे और पूरे ही नेक में हम इस तरीके से मोती को अटैच करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो मोती इधर अटैच कर दिए हैं। अब नेक्स्ट में एक में और मैं आपको इधर मोती अटैच करके दिखा रही हूँ। इस तरीके से हमने डबल लेयर में मोती को लिया है और यहाँ पर कॉर्नर में हम इसमें सुई को निकालेंगे और यहाँ पर डबल पक्का करके हम इसको अटैच कर देंगे इस तरीके से। और नेक्स्ट में से हम इसमें से धागे को इस तरीके से निकालेंगे कि ताकि ये बाहर की तरफ हमारा धागा ना दिखाई दे। इसके फैब्रिक में से अंदर से ही हम इस धागे को निकालते हुए जाएंगे। पूरे में ही मैं इस तरीके से इसमें मोती को अटैच कर दूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये हम नेक को कंप्लीट कर दिया है मोती अटैच करते हुए। फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। Thanks for watching. Final look मैं आपको इसका दिखा रही हूँ।